हमने सीखा, स्रोत के कमपन से ध्वनी उत्पन्न होती है, ध्वनी किसी माध्यम में अनुधैर्य तरंगों के रूप में क्रमशाह संपीडन एवं विरलन के रूप में संचरित होती है, ध्वनी संचरन में माध्यम के कण आगे नहीं बढ़ते, केवल विक्षोब ही संचरित हो दो क्रमागत संपीणन तथा विरलन के बीच की दूरी को तरंग देर्द कहते हैं। एन लेम्डा मानों में ध्वनी की श्रव्यता की आवरितियों का औसत परास 20 हर्ज से 20 किलो हर्ज तक होता है। के भीतर छीपी वस्तूओं का पता लगाने में किया जाता है। मुख्य बिंदू, की वर्ट्स, विक्षोब, डिस्टॉबिंस, तरंग, वेव, तरंग देर्द, वेवलेंद, श्रव्यता परास, हेरिंग रेंज, आयाम, एम्पलिटूड, आवरिति, फ्रिक्वेंसी, आवर्तिकाल, ताइम पीरियद, संपीणन, कंप्रेशन, विरिलन, रे कृट